हेलो फ्रेंड्स, जैसा कि आप सब जानते हैं, इस चैनल में हम ये जानने की कोशिश करते हैं कि हम पैसों को कैसा मैनेज करें और हम एक वेल्थ क्रिएट कर पाएँ लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम के लिए। तो इस वीडियो में हम डिस्कशन करेंगे लाइफ इंश्योरेंस कॉरपोरेशन LIC की, जिसमें काफ़ी लोग इन्वेस्टेड हैं इंश्योर इंश्योरेंस की वजह से, इन्वेस्टमेंट की वजह से या किसी और वजह से। इस LIC में काफ़ी लोगों ने हर अप्रॉक्स हर घर में LIC में पैसे डाल रखे हैं, किसी ने ज़्यादा डाल रखे हैं, किसी ने पैसे डाल, किसी ने कम डाल रखे हैं। तो लेकिन हम पहले ये जानने की कोशिश करते हैं कि LIC में पैसे हम डालते क्यों हैं। तो तीन तरह के, जब मैंने लास्ट टाइम वीडियो बनाया था तो मैंने तीन तरह के लोग ऑब्जर्व करे थे जो कमेंट डाल रहे थे बार बार कि यार नहीं LIC अच्छी है या क्यों अच्छी है। तो उनको तीन तीन गलत फहमी है उनको। पहले जो LIC में जो पैसे डालते हैं वो अपने आप को इन्वेस्टर समझते हैं। दूसरी, दूसरे तरह के लोग होते हैं वो अपने, वो ये सोचते हैं कि LIC में जो हमने पैसे डाले हैं वो सबसे बेस्ट इंश्योरेंस है, हमारी लाइफ सिक्योर हो जाती है, हम मेडिकली इंश्योर्ड हो जाते हैं। तीसरे तरह के जो लोग हैं वो मिक्स ऑफ इंश्योरेंस है, वो सबसे ज़्यादा है। वो मिक्स टाइप के लोग हैं, उसका मतलब वो सोचते हैं कि LIC में हमारा पैसा भी इंश्योर हो जाता है और पैसा ग्रोथ भी हो जाता है। मतलब वो इन्वेस्टर भी समझते हैं अपने आप को और एक वो इंश्योरेंस पॉलिसी भी ले लेते हैं। ये समझते हैं कि एक ही, जैसे आप, जैसे अब आप ढाबे में जाते हैं या आप किसी रेस्टोरेंट में जाते हैं तो आप एक थाली ले लेते हैं जिसमें तीन चार सब तरह की सब्जी आ जाती है उस तरह से, और चार पांच तरह की रोटी आ जाती है, दही वही आ जाता है। तो उस तरह से वो ये इंश्योरेंस और मनी, मनी मैनेजमेंट में भी उस तरह से ये सोचते हैं कि सौ रुपये पे ही मैं इंश्योरेंस भी करा लूँ, इन्वेस्टमेंट भी करा लूँ, तो मेरा काफ़ी बढ़िया काम हो जाएगा। तो इन तीनों तरह के लोगों के लिए मैं वीडियो बनाने की कोशिश कर रहा हूँ। तो मैं इस वीडियो में वो क्या, क्योंकि वीडियो की लेंथ को हम ज़्यादा लंबा नहीं कर सकते, तो इस वीडियो में हम इन्वेस्टर टाइप के मेंटेलिटी के जो लोग होते हैं उनका कन्फ्यूजन क्लियर करने की कोशिश करेंगे और ये बताने की कोशिश करूँगा मैं विद रीजंस कि उनको क्यों इन्वेस्टर मेंटेलिटी से LIC में पैसे इन्वेस्ट नहीं करने चाहिए। जैसे मान लीजिए मैं सौ रुपये इन्वेस्ट कर रहा हूँ LIC में, तो मैं ये इन्वेस्टमेंट मेंटेलिटी से कि इतने रुपये हो जाएंगे ग्रोथ, ग्रोथ होके, तो वो इन्वेस्ट नहीं करना चाहिए। तो LIC हम पहले बोल जानने की कोशिश करते हैं LIC क्या है। LIC life insurance corporation जो है, LIC is an investment firm which sells insurance. LIC एक ऐसी इन्वेस्टमेंट फर्म है जो इंश्योरेंस बेचती है। ये इसकी डेफिनेशन हो गई। अब इसमें मैं सिंपल वर्ड्स में समझाऊं तो मान लीजिए मैंने एक हज़ार रुपये LIC को दिए, तो LIC उससे क्या करती है, स्टॉक्स खरीद लेती है या बॉन्ड खरीद लेती है। मतलब या तो आप शेयर, कोई शेयर खरीद लेती है या बॉन्ड मतलब डिबेंचर खरीद लेती है। अगर डिबेंचर आपको मतलब नहीं पता तो सिंपल वर्ड्स में बताऊं तो वो ब्याज पे किसी को दे देती है पैसे, किसी कंपनी को दे देती है, गवर्नमेंट के बॉन्ड खरीद लेती है, किसी को भी ब्याज पे पैसे दे देती है एक पर्टिकुलर रेट पे। जो आपने पैसा दिया उसको या तो शेयर्स खरीद लेती है या बॉन्ड खरीद लेती है, उससे जो रिटर्न आता है उस, उसको आपको उसमें से आप वो अपनी एक्सपेंडिचर काट के अपनी एजेंट्स की सैलरी वगैरह कमीशन जो भी है उसको पे करके आप सब में डिस्ट्रीब्यूट कर देती है। तो दूसरा टाइप के जो अब मैं इसमें बताता हूँ average return of rate of return. जो इन्वेस्टर है तो इन्वेस्टर सबसे पहले ये सोचता होगा कि उसका रिटर्न कितना आएगा, कितने परसेंट उसने पैसा कमाया। तो LIC में क्या होता है, जब आपको पास कोई एजेंट आता है तो वो बोलता है कि यार आप एक लाख रुपए जमा कराओ, वो आपके दस साल में डबल हो जाएंगे, दो लाख रुपए हो जाएंगे। तो आप सोचते हो यार एक लाख रुपए दो लाख दो लाख रुपए हो जाएंगे तो बहुत ही शानदार खतरनाक पॉलिसी दी है इसने, मेरे को मज़ा ही आ गया। तो इसमें क्या होगा कि जैसे दो लाख रुपए उसने बता तो दिए, आप खुश भी हो गए, लेकिन आप उसका average rate of return convert करोगे तो वो छः सात परसेंट ही होगा। तो अगर वो एजेंट आपको बोलेगा छः सात परसेंट में है ना, मैं आपका कंपाउंडिंग में आपको जो पैसे इन्वेस्ट कर रहा हूँ, आप चलो कर दो इन्वेस्ट, तो आप करोगे नहीं, क्योंकि आपने उसको उसने आपको परसेंटेज नहीं बताई, उसने आपको बस ये बताया कि पैसे डबल हो जाएंगे दस बारह साल में। तो बारह साल में अगर पैसे डबल हो जाते हैं तो छः परसेंट का रिटर्न ही आता है। तो छः परसेंट का रिटर्न आप सोचोगे सात परसेंट तो मैं एफ डी में लगा दूंगा। तो मैं उसका मतलब अगर जैसे मैं आपको बताऊं तो एवरेज रिटर्न जो LIC का है दो हज़ार पाँच से लेकर दो हज़ार पंद्रह तक, तो वो सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट है, और जो गवर्नमेंट का बॉन्ड का रिटर्न है वो सेवन पॉइंट नाइन परसेंट है। तो मतलब वन पॉइंट टू परसेंट, एक सौ बीस बेसिस पॉइंट गवर्नमेंट का बॉन्ड का रिटर्न ज़्यादा है। गवर्नमेंट का बॉन्ड का मतलब आप समझ लीजिए अगर आपको पता नहीं है तो मैंने मान लीजिए LIC को पैसे दिए सौ रुपये, तो उसने छः रुपये नब्बे पैसे ही मुझे कमा के दिए लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम में, रेट ऑफ रिटर्न। और अगर मैंने गवर्नमेंट के बॉन्ड में डाल दिए, गवर्नमेंट को ब्याज पे पैसा दे दिया, तो गवर्नमेंट ने मुझे ज़्यादा कमा के दे दिए पैसे। तो मैं अगर अगर मुझे कुछ करना ही नहीं है, मुझे इन्वेस्टर ही मेंटेलिटी से करना है, और इन्वेस्टर तो सबसे ज़्यादा रेट ऑफ रिटर्न में इन्वेस्ट करेगा, तो मैं गवर्नमेंट के बॉन्ड में डाल दूंगा, मैं पीपीएफ में डाल दूंगा जिसमें एट पॉइंट वन परसेंट है, मैं सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट क्यों करूँगा। अगर आप एक साल, दो साल, तीन साल का रिटर्न अगर गड़बड़ आ गया, मतलब कम आ गया, तो कोई दिक्कत नहीं है। लेकिन LIC के तो दस के दस साल में ऐसा हो रहा है कि उसका जो रिटर्न है गवर्नमेंट के ब्याज के पैसों से भी कम है। तो आपको इसलिए इन्वेस्टर मेंटेलिटी से इन्वेस्ट करना ही नहीं चाहिए। दूसरा, इन्वेस्टर मेंटेलिटी के लोग मुझे बोलते हैं कि यार इससे टैक्स सेविंग हो जाती है, तो टैक्स सेविंग हो जाती है, इससे एटीसी में डिडक्शन मिल जाती है, तो इसलिए मुझे इन्वेस्टमेंट करना चाहिए LIC में। तो अगर आपको इन्वेस्टमेंट ही करना है LIC में टैक्स सेविंग के साथ, तो एटीसी के अंदर और भी ज़्यादा प्रोडक्ट आते हैं, जैसे म्यूचुअल फंड आते हैं। अगर आपको चलो म्यूचुअल फंड भी नहीं लेना, आप बोलते हो शेयर मार्केट तो बहुत ख़राब होता है, सब कुछ ख़राब, सारे पैसे डूब जाते हैं, तो पीपीएफ में इन्वेस्ट कर दीजिए। पीपीएफ का जो रिटर्न है वो एट पॉइंट वन परसेंट है, तो वो वो भी LIC से ज़्यादा है, सिक्स पॉइंट सेवन परसेंट है LIC का। तो अगर पीपीएफ में इन्वेस्ट करेंगे तो एट पॉइंट वन परसेंट है, तो वन पॉइंट फोर परसेंट आपको फिर भी ज़्यादा मिल जाएगा। तो आपका वो वाला कॉन्सेप्ट भी ख़राब हो गया कि आपका मनी सेफ रखना है आपको, मतलब आपको शेयर मार्केट के उतार चढ़ाव में भी आपको बिलीव नहीं है या फिर आप इन्वेस्ट नहीं करना चाहते, लेकिन आप पीपीएफ भी आपका बिल्कुल सेफ है, तो आप पीपीएफ में इन्वेस्ट कर दीजिए, दोनों बैक्ड बाय गवर्नमेंट है। तीसरी तरह के जो लोग होते हैं वो होते हैं कि LIC में आपको मैं बताता हूँ LIC करती क्या है। LIC का अगर आप देखेंगे तो LIC के पास कॉरपोरेशन, जो LIC जो भी गवर्नमेंट के बैंक होते हैं, पब्लिक सेक्टर अंडरटेकिंग होती है, जो पब्लिक पीएसयू बैंक्स होते हैं, उसमें जब भी पैसों की रिक्वायरमेंट कम हो जाती है, वैसे मान लीजिए कोई कॉरपोरेशन बैंक है, उसने 500 करोड़ रुपए किसी को लोन दिए बिजनेसमैन को और वो 500 करोड़ रुपए डूब गए, तो कोई भी गवर्नमेंट कभी भी नहीं चाहेगी किसी भी कंट्री की कि उसकी देश का कोई भी बैंक डूबे। तो अब उसको लिए उसको पैसे डालने पड़ेंगे, तो गवर्नमेंट हर जगह पैसे डाल के तो किसी बैंक को बचा नहीं सकती। तो वो क्या करेगी, जो आप पैसा LIC में जमा कराते हैं उसको LIC को बोलेगी कि ये ले 500 करोड़ रुपए कि ये कॉरपोरेशन बैंक के शेयर खरीद ले। कॉरपोरेशन बैंक में पाँच सौ रुपये, पाँच सौ करोड़ रुपए चले जाएंगे। तो वो 500 करोड़ रुपए गवर्नमेंट जो LIC का ये इसलिए भी यूज़ करती है government to meet requirements, capital requirements of PSU banks. जब भी पीएसयू बैंक में कैपिटल रिक्वायरमेंट कम हो जाती है, वो दिवालिया होने के कगार पे आ जाते हैं या फिर उनके कैश एडिक्वेसी रेशियो सब ख़राब हो जाते हैं, तो वो उसमें पैसा डाल देती है अपना ताकि वो बच जाए बैंक। आपने उसमें एफडी करा रखी है कॉरपोरेशन बैंक में, आपके सैलरी अकाउंट है या फिर कुछ भी है, तो आपके जो कैपिटल है वो कभी भी नहीं डूबती होगी। आपने देखा होगा इंडिया में कोई भी बैंक दिवालिया नहीं होता। आजकल हो रहे हैं लक्ष्मी विलास बैंक इस तरह से, बट मेजोरिटी ऑफ अगर आप पीरियड ऑफ देंगे 100 साल में तो कोई भी बैंक दिवालिया नहीं हो रहा है इंडिया में। इसका रीज़न है कि गवर्नमेंट कभी भी किसी भी बैंक को दिवालिया होने नहीं देगी। वो बहुत पूरी कोशिश करेगी आरबीआई के थ्रू, LIC के थ्रू या खुद भी कोशिश कर लेगी, लेकिन वो जाएगी मतलब पूरी कोशिश करेगी कि कोई भी बैंक दिवालिया नहीं हो, किसी का भी पैसा सेविंग अकाउंट का उसमें नहीं डूबे। तो उसके बाद हमें हम ये देखने की कोशिश करेंगे कि LIC के पास 21% जो पैसा है, जैसे मान लीजिए 100 शेयर है मार्केट में कॉरपोरेशन बैंक के, तो 21 शेयर उसमें है LIC के पास है। जो आईडीबीआई बैंक है उसके 14% होल्डिंग है जो LIC के पास है, 15% देना बैंक की होल्डिंग है। तो LIC इस तरह के शेयर्स खरीदती है जो कभी बढ़ते भी नहीं है, जिनका कोई प्रॉफिट भी नहीं होता और जो कभी अगर आप लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम में नहीं बढ़ते, एक दो दिन की बात नहीं कर रहा मैं, 10 साल की होल्डिंग करेंगे तो अब LIC को पता नहीं है कि ये बैंक में मतलब कोई प्रॉफिट नहीं है। LIC कभी भी HDFC bank, ICICI bank या फिर एचडीएफसी ये सब शेयर्स नहीं खरीदती, बजाज फिनसर्व खरीदती भी है तो बहुत कम क्वांटिटी में खरीदती है। तो ये क्यों नहीं खरीदती है? अगर ये खरीदेगी तो उसका रेट ऑफ रिटर्न ज़्यादा होगा। अगर LIC को, LIC अपने आप को वही समझती है कि मैं एक इन्वेस्टर हूँ या फिर मैं एक इन्वेस्टमेंट करने के लिए लॉन्ग पीरियड ऑफ टाइम में पैसे लेता हूँ, तो उसका रिटर्न गवर्नमेंट के जो एफडी होती है, गवर्नमेंट के जो बॉन्ड होते हैं, उससे कम क्यों आता है? उससे तो ज़्यादा ही आना चाहिए, क्योंकि अगर LIC को 6.7% कमा के दे रही है और गवर्नमेंट बॉन्ड 7.9% दे रहे हैं, तो उसको कुछ करना ही नहीं था, उसको तो गवर्नमेंट बॉन्ड में डाल देना चाहिए था शेयर वेयर में इन्वेस्ट करने से अच्छा। तो LIC को या उस कम से कम सिक्स मतलब गवर्नमेंट बॉन्ड से ज़्यादा रिटर्न तो देना ही चाहिए, तभी तो शेयर में डालने का फ़ायदा है। मतलब आप रिस्क ले रहे हो अपने पैसों का, तो 7.9% से ज़्यादा रिटर्न तो आना ही चाहिए। तो दूसरा क्या करते हैं, एक आपको एक म्यूचुअल फैब्रिक रेगुलेशन आता है कि 10% से ज़्यादा आप किसी भी कंपनी की होल्डिंग नहीं खरीद सकते कोई भी म्यूचुअल फंड। लेकिन ये रूल LIC के लिए अप्लाई नहीं होता, क्योंकि ये रूल LIC के लिए इसलिए अप्लाई नहीं होता है कि LIC एक गवर्नमेंट अंडरटेकिंग है तो अगर गवर्नमेंट उसका यूज़ करती है कभी भी कहीं भी पैसों की रिक्वायरमेंट कम हो जाती है किसी भी पीएसयू में तो वहाँ पे वो LIC से पैसे ट्रांसफ़र कर देती है। LIC में पैसे कोई LIC अपने आप जेब से तो लाती नहीं है। जो भी आप पैसा इन्वेस्ट करते हैं LIC में, जो भी आप अपना पैसा बर्बाद करते हैं, वही पैसा आपको LIC उससे शेयर वेयर खरीद लेती है फिटे हुए शेयर खरीद लेती है, ताकि गवर्नमेंट को उसमें पैसा इन्वेस्ट नहीं करना पड़े। जैसे मैंने एग्जांपल दिया था, मान लीजिए 500 करोड़ रुपए अगर कॉपरेशन बैंक को चाहिए कैपिटल रिक्वायरमेंट, वरना वो डूब जाएगा, लेकिन 500 करोड़ रुपए अगर वो LIC नहीं देगी तो गवर्नमेंट को अपनी जेब से देने पड़ेंगे। अगर आपको गवर्नमेंट बोले यार 500 करोड़ रुपए चाहिए कॉपरेशन बैंक को बचाने के लिए, पूरे इंडिया के लोग आ जाओ, तो आप गवर्नमेंट डायरेक्ट ऐसे मांग नहीं सकती। लेकिन LIC के थ्रू अगर आप इन्वेस्ट करो तो इसलिए LIC के रूट के थ्रू वो इन्वेस्ट करवा देती है। इससे वो बैंक भी बच जाता है और आपको पता भी नहीं लगता कि आपके पैसे डूब चुके हैं। तो दूसरी चीज़ है कि जो भी मनी, जैसे मान लीजिए कि जैसे और LIC का जो एजेंट का जो कमीशन होता है, सॉरी बीच में वीडियो वो हो जाएगा था डिसरप्ट, LIC का जो कमीशन होता है, जो एजेंट का कमीशन होता है, वो बहुत ही ज़्यादा होता है। पैंतीस परसेंट बोनस दे देती है, कई बार पंद्रह परसेंट, साढ़े सात percent money back endowment policies में बहुत ज़्यादा कमीशन होता है। तो एक, एक उसको भी एक एग्जांपल से समझ लेते हैं कि मान लीजिए मैंने एक लाख रुपए एनुअली एक पॉलिसी करा ली जिसमें मुझे लाख लाख रुपए बीस साल तक डालने थे। इसी तरह की पॉलिसी पॉलिसी होती है LIC की। तो अब आप सोचेंगे यार इसमें LIC एजेंट आपको इतना फोर्स क्यों करता है? तो LIC एजेंट आपको फोर्स इसलिए करता है क्योंकि उसका जो कमीशन होता है, आपने एक एक लाख रुपए डाले, बीस लाख रुपए आपने उसको दिए LIC कंपनी में डाले बीस साल में, तो अब आप सोचेंगे इसमें यार कितने रुपए मिले होंगे इसको, ज़्यादा से ज़्यादा दस बीस हज़ार रुपये, तीस हज़ार रुपये। लेकिन आपको जान के एक हैरानी होगी, उसको फर्स्ट साल, फर्स्ट ईयर ही जब भी आपने एक लाख रुपए डाले तो एक लाख रुपए में से पैंतीस हज़ार रुपये का कमीशन मिलता है अप्रॉक्स। दूसरे साल और तीसरे साल उसका जो कमीशन होता है वो होता है पंद्रह हज़ार रुपये, साढ़े सात, साढ़े सात हज़ार रुपये। और चार, चौथे साल से बीस साल तक का अगर टोटल कमीशन देखें तो वो एट्टी फाइव थाउजेंड अप्रॉक्स होता है। तो अगर मैं टोटल कमीशन देखूँ आपकी एक जने की पॉलिसी से तो एक लाख पैंतीस हज़ार रुपये कमा लिए। तो इस तरह से अगर वो सौ लोगों को इकट्ठा कर लेता है, अगर सौ लोग ऐसे इन्वेस्ट इन्वेस्ट मतलब कर लेता है तो one point three five C R crore हो जाते हैं उसके पास, LIC एजेंट के पास। अगर सौ लोग, इतना आसान नहीं है सौ लोग को बेवकूफ़ बनाना, बट अगर एक ही जने को, एक ही जना सौ लोगों को बेवकूफ़ बना दे, ये ज़्यादा आसान काम नहीं है। लेकिन अगर वो ऐसा करने में काम वो हो जाता है सक्सेसफुल, तो वो एक करोड़पति बन जाता है। One point three five C R का उसका अप्रॉक्सीमेट कमीशन बन जाता है L I C L I C का। अब LIC का यार आपको लेते क्यों है, आप सोचते हैं इतनी बुराई होती है, तो ये ले क्यों लेते हैं LIC की पॉलिसी? तो LIC की पॉलिसी में इसलिए भी ले लेते हैं, जैसे फर्स्ट रीज़न है सोशल ऑब्लिगेशन। मान लीजिए आपका पड़ोसी है, पड़ोसी ने आपने बच्चे, आप पड़ोसी ने आपकी हेल्प करी, आपके बच्चे की कहीं जॉब लगवा दी। अब वो पड़ोसी जिसने जॉब लगवाई थी वो LIC एजेंट भी है, तो उसने बोला यार मैंने आपका एक LIC एजेंट है, अब अब उसको आपको फुलफिल करने के लिए कि आप उसका आप मना भी नहीं कर पाओगे, तो आप इसके सिचुएशन में आप कर सकते हैं, जैसे आप आपको वो पचास हज़ार रुपये पर साल का जैसे आपको करनी तो पड़ेगी, आपकी सोशल ऑब्लिगेशन है, आप मना भी नहीं कर सकते। तो वो अगर पचास हज़ार रुपये डुबोने के लिए बोल रहा है LIC में तो आप कोशिश कीजिए वो अमाउंट कम हो जाए तो आप कम डुबोइए। आप एकदम से जीरो वो उसको बोल नहीं सकते क्योंकि उसने आपके बच्चे की जॉब लगाई है। तो आप इस तरह से आप फाइनेंशियल प्लानिंग कर सकते हैं कि आप पचास हज़ार रुपये साल के डुबोने से अगर वो बोल रहा है तो आप कोशिश कीजिए दस बीस हज़ार में ही हो जाए। माना तोली जो होती है कि दस बीस हज़ार डुबो दूँ मैं तो आपके तीस चालीस हज़ार रुपये तो बचेंगे कम से कम। दूसरा जो इसका जो रीज़न है, जो काफ़ी लोग इन्वेस्ट करते हैं LIC में, इसका नेटवर्क बहुत बड़ा है, क्योंकि पचास साल से भी ज़्यादा हो गए हैं LIC को इंडिया में, और हर जगह, हर गली में, हर नुक्कड़ पे उसके एजेंट बड़े पड़े हैं। तो वो एजेंट क्या करते हैं, जैसे अपने रिश्तेदारों को कहीं ना कहीं कैसे भी करके बार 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 बोल के वो छोटा अमाउंट बड़ा अमाउंट वो चिपका ही देते हैं पॉलिसी, कैसे भी इन्वेस्ट करके, कंफ्यूज करके। क्योंकि तो इस इस इसलिए भी उसके ज़्यादा है कि LIC में हर घर में इन्वेस्टर इन्वेस्टर इंश्योरेंस जो भी आप समझते हैं अपने आप को, आपने LIC आपके घर में भी हो रखी होगी हंड्रेड परसेंट, तो हर घर में LIC इस, इस रीज़न से भी हो रखी है। दूसरा जो मेन रीज़न है, तीसरा जिस जो मेरे को मेरे को ऐसा लगता है LIC में इन्वेस्टर का, कि इंडिया में क्या है, फाइनेंशियल लिटरेसी की बहुत कमी है। हमें स्कूल में जो नाइन्टी परसेंट जो समझाया जाता है या पढ़ाया जाता है वो एकदम फालतू चीज़ें समझाई जाती है। हमें कभी भी मनी के बारे में नहीं समझाया जाता, हमें मनी मैनेजमेंट के बारे में नहीं समझाया जाता। हमें बस ये समझाया जाता है कि एक जॉब के लिए प्रिपेयर करना जाता है, हमें एंटरप्रेन्योर माइंड सेट भी नहीं बनाया जाता। तो हमें एक, जैसे मान लीजिए मैं जॉब कर रहा हूँ या कभी कोई मैं एंटरप्रेन्योर कर रहा हूँ या बिजनेस कर रहा हूँ, हमें ये नहीं बताया जाता कि उस पैसे, जो भी मैं काम करके जो पैसे कमाऊँगा उसके बाद मुझे उसका करना क्या है। तो क्यों हमें बस ये समझाया जाता है कि साठ साल में हमें रिटायर होना है और फिर उसके बाद दवाई खा के मर जाना है। तो इस तरह से हमारा माइंडसेट करना जाता है कि हमें एक लाइफ टाइम, पूरे टाइम हमें काम करना है। तो इस तरह से ही माइंडसेट हमें स्कूल में बनाया जाता है। अगर स्कूल में ही माइंडसेट बनाया जाए, मनी को मैनेजमेंट की एक बुक आए या उसको हम समझाया जाए जिसमें सबका इंटरेस्ट भी होगा, तो काफ़ी ज़्यादा बेनिफिट होगा। अब आप चौथा रीज़न आप खुद सोचिए, अगर LIC में पैसे डबल ट्रिपल हो रखे हुए हैं जल्दी जल्दी और सब कुछ है, और LIC में तो हर घर में इन्वेस्टर इन्वेस्ट कर रखा होगा और अच्छा अमाउंट इन्वेस्ट कर रखा है सबने, तो अगर LIC इतनी शानदार होती, ऐसा इन्वेस्टमेंट, इस पूरे वीडियो में मैं केवल इन्वेस्टमेंट के बारे में बोल रहा हूँ, अगर LIC इतनी शानदार होती तो आप खुद सोचिए कि हर घर में, हर घर की जो फाइनेंशियल कंडीशन है वो बहुत अच्छी होती। लेकिन ऐसा तो है नहीं, क्योंकि हर घर में LIC तो हो ही रखी है। तो अगर सारे इंडिया के जो भी घर हैं वो बहुत ज़्यादा अच्छे होते हैं, बहुत ज़्यादा अमीर हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने सबने LIC में पैसे कर रखा है। लेकिन ऐसा तो कुछ है नहीं। तो इस तरह से जैसे आप कोई भी क्वेश्चन हो, अगर आपको लग रहा है इन्वेस्टर मैं कुछ गलत बोल रहा हूँ या आपको कोई क्लैरिफिकेशन चाहिए, तो आप प्लीज़ कमेंट बॉक्स में रिप्लाई कर सकते हैं। Thank you so much. अगर पार्ट वन है ये, पार्ट टू में मैं अब ये क्लैरिफिकेशन करूँगा कि जो इन्वेस्टर से इंश्योरेंस, जो अपने आप को समझते हैं कि मैं इंश्योर इंश्योरेंस कर रहा हूँ LIC में, तो उनके लिए क्या मतलब क्या क्या वो है बेनिफिट है या फिर क्या क्या डिसएडवांटेजेस है। Thank you so much.